Hello students, IB technical classes के यूट्यूब चैनल पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग डिफरेंट टाइप ऑफ insulator यानी कितने प्रकार का insulator ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर यूज़ किया जाता है या सब स्टेशन के अंदर यूज़ किया जाता है, उस सारी की चर्चा करेंगे। जैसे आपका Pin Type Insulator है, suspension type insulator है, strain type insulator है, shackle type insulator है, इसके अलावा Stay Insulator, Post Insulator, तो बहुत सारे insulator की बात आज की इस वीडियो में करेंगे। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो सबसे पहले Pin Type Insulator की बात करते हैं। तो Pin Type का यूज जनरली डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर किया जाता है, लो वोल्टेज पर किया जाता है और इसकी वोल्टेज रेटिंग जो होती है जनरली 11 केवी या अप टू मैक्सिमम जो 33 केवी तक इसको हम लोग यूज करते हैं। अच्छा, इसको Pin Type Insulator क्यों, क्यों कहा जाता है? क्योंकि इस insulator के अंदर नीचे के रॉड निकला हुआ होता है, इसी रॉड को हम लोग पिन कहते हैं और ये गैल्वेनाइज स्टील का बना होता है। इस पिन यानी इस रॉड को हम लोग क्या करते हैं, जहां पर इंसुलेशन का काम करना है हम लोगों को, यानी कंडक्टर को पास कराना है, तो इस पिन को हम लोग नट बोल्ट की सहायता से क्या कर लेते हैं, क्रॉस आर्म के ऊपर या पोल के ऊपर कस देते हैं, जिसकी सहायता से ये Pin Type इंस्टॉल हो जाता है और इसके ऊपर से हम लोग कंडक्टर को पास कराते हैं। कंडक्टर को पास कराने के लिए इस Pin Type Insulator के अंदर ऊपर में ग्रूव बना हुआ होता है जिसको गड्ढा कहते हैं। इस ग्रूव या गड्ढा के अंदर कंडक्टर को रख दिया जाएगा और इस कंडक्टर को रखने के बाद हम लोग सेम मटेरियल ऑफ कंडक्टर यानी एल्युमिनियम है तो सेम एल्युमिनियम के वायर से हम लोग इसको वाउंड कर देते हैं, बांध देते हैं। सेम मटेरियल का यूज क्यों किया जाता है? तो इसलिए ताकि इसके अंदर करोजन और जंग कम लगे। अगर अलग-अलग मटेरियल यूज कीजिएगा तो वहां पर केमिकल रिएक्शन होगा जिससे करोजन ज्यादा होगा। तो हम लोग सेम मटेरियल के वायर से उसको वाउंड कर देते हैं, बांध देते हैं, जिसकी सहायता से जो इंसुलेशन का काम है वो हो जाता है। ऊपर में कंडक्टर होता है, बीच में पोर्सिलिन हो गया और नीचे हम लोग पिन की सहायता से पोल के साथ अटैच कर देते हैं, यानी मैकेनिकल सपोर्ट भी आपको मिल गया कंडक्टर को और साथ ही साथ इंसुलेशन भी हो गया। इस पोर्सिलिन की सहायता से कंडक्टर और नीचे में जो वायर है, सॉरी नीचे में जो आपका ग्राउंड है, पोल है, ये पूरी तरह से इंसुलेट हो जाता है। एक चीज यहाँ पर सिर्फ ध्यान दीजिएगा कि हम लोगों से पूछा जाता है कि वेवी शेप का क्यों बनाते हैं insulator, यानी आप देखिएगा तो इस तरह का वेव टाइप का बना होगा, तो ये कंडक्टर और पिन के बीच में डिफरेंस पैदा करने के लिए होता है, क्योंकि जितना नजदीक, अगर पूरा सिलेंड्रिकल रहता तो नज़दीकी ज़्यादा होती, नज़दीकी ज़्यादा होती तो फ्लैश ओवर होने का चांस ज़्यादा होता। फ्लैश ओवर पंक्चर क्या है, लास्ट वीडियो में हमने इससे पहले बात किया था, तो यहाँ पर फ्लैश ओवर या पंक्चर होने की संभावना ज़्यादा होगा, आर्क प्रोड्यूस होने की, चिंगारी प्रोड्यूस होने की संभावना ज़्यादा होगा। तो इसे पिन यानी कंडक्टर, नीचे का कंडक्टर और ऊपर का जो कंडक्टर है मेन सप्लाई, इन दोनों के बीच में डिफरेंस पैदा करने के लिए हम लोग वेव शेप का बनाते हैं, यानी छाता टाइप का बना देते हैं, जिसकी सहायता से दोनों के बीच में अंतर हो जाता है। और दूसरा फायदा क्या है कि जो भी आपका वाटर गिरेगा वो डायरेक्ट कंडक्टर से होता हुआ पिन की तरफ नहीं आएगा, क्योंकि पिन की तरफ अगर वाटर आएगा तो वहां पर फेलवर होने के चांस ज़्यादा। तो अगर वेव टाइप का बना लीजिएगा तो यहाँ पर एक तरह से छाता की तरह ये बिहेव करेगा, और आपको मालूम है छाता के अंदर जो आदमी खड़ा होता है उसको पानी नहीं आता है, तो इसी तरह पिन के पास पानी नहीं आएगा, तो इसमें यानी कंडक्टर और पिन के बीच में फेलवर होने का चांस, आर्क प्रोड्यूस होने का चांस कम होगा। तो ये Pin Type Insulator से रिलेटेड बात हुई। वोल्टेज रेटिंग आपको पहले ही बताया, लो वोल्टेज के लिए जनरली आपका 440 वोल्ट्स, 230 वोल्ट्स, इसके अलावा 11000 वोल्ट और मैक्सिमम 33 केवी तक हम लोग इसका यूज़ करते हैं। इसके ऊपर जब जाइएगा तो इसका साइज बहुत बड़ा हो जाएगा, वेटेड हो जाएगा, भारी हो जाएगा, जिसकी वजह से यह अनइकोनॉमिकल हो जाता है, जिसके कारण हम लोग Pin Type Insulator का यूज अबव 33 केवी जनरली नहीं करते हैं। तो किसको करेंगे? तो फिर यहाँ से दूसरा टाइप insulator आता है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है पूरे ट्रांसमिशन के अंदर। हम लोग जनरली इसी suspension type insulator का यूज करते हैं। तो दूसरा टाइप जो है suspension type insulator, सस्पेंशन का मतलब ही क्या होता है, ऐसा insulator जो कि लटका हुआ है, तो लटका हुआ insulator को सस्पेंशन कहा जाता है। इसके अंदर डिस्क लगा होता है, है ना, डिस्क, और ये डिस्क क्या होता है, आपस में सीरीज में कनेक्ट होता है और बहुत सारे डिस्क को, इंसुलेटिंग डिस्क को सीरीज में कनेक्ट करके एक स्ट्रिंग बना लेते हैं हम लोग, श्रृंखला बना लेते हैं। इसी स्ट्रिंग ऑफ insulator को suspension type insulator कहा जाता है, जिसकी सहायता से हम लोग इंसुलेशन प्राप्त करते हैं बहुत हायर वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन के अंदर। तो 66 केवी हो, 132 केवी, 220 केवी, 765 की, जितना हायर वोल्टेज भी ट्रांसमिशन में यूज होता है उन सारे वोल्टेज के लिए हम लोग आप suspension type insulator का यूज करते हैं। इसके अंदर जो डिस्क लगा होता है, एक डिस्क की वोल्टेज रेटिंग 11 केवी होती है, यानी अगर 33 केवी या 66 केवी की ट्रांसमिशन लाइन है, 33 केवी होगा तो 3 डिस्क यूज होगा, 66 केवी होगा तो 6 डिस्क होगा। इसी तरह से आप नंबर ऑफ डिस्क को देखकर इंसुलेशन कितना डिस्क लगा हुआ है ट्रांसमिशन लाइन के वोल्टेज रेटिंग का अनुमान लगा सकते हैं। जनरली आपका 12-13 डिस्क जो लगा होगा 132 केवी के अंदर लगा होगा। इसी तरह जितना ज़्यादा वोल्टेज होगा उतना ही ज़्यादा नंबर ऑफ इंसुलेटिंग डिस्क लगा होता है। अब ध्यान से समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ बताने जा रहे हैं, Pin Type और suspension type insulator के बीच में डिफरेंस क्या है, क्यों हम लोग इतना हायर वोल्टेज पर suspension type insulator को प्रीफर कर पाते हैं, एडवांटेज इसका क्या है।
तो इसके अंदर बड़ा एडवांटेज क्या है कि नंबर ऑफ डिस्क होने की वजह से जितना वोल्टेज आपको चाहिए, जैसे अभी आपने आपको हमने बताया तैंतीस केवी है तो तीन डिस्क, छियासठ केवी है तो आपका छः डिस्क, इसी तरह आप जितना हायर वोल्टेज पर चाहिएगा इसको लगा सकते हैं। नंबर ऑफ डिस्क सिर्फ क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। तो नंबर ऑफ डिस्क ऐड करके इसके अंदर वोल्टेज रेटिंग को बढ़ा दिया जाता है। ये बहुत ज़्यादा आपका बेनिफिशियल है, जबकि Pin type के अंदर ऐसा नहीं है। आपका इलेवन के वी का Pin type है तो उसको आप सिक्स थर्टी थ्री नहीं बना सकते, उसके लिए दूसरा आपको डिस्क बनाना पड़ेगा, दूसरा Pin Type Insulator बनाना पड़ेगा। सस्पेंशन के अंदर ऐसा नहीं है, जितना आपको वोल्टेज रेटिंग चाहिए उतना डिस्क को ऐड करते जाइए, आपका रेटिंग बढ़ता जाएगा। दूसरा फायदा कि अगर एक, एक डिस्क खराब हुआ है तो पूरे स्ट्रिंग को, पूरी श्रृंखला को, पूरा suspension type insulator को चेंज करने की जरूरत नहीं है। चाहे insulator यानी Electrical फेलियर हो गया है या मैकेनिकल डैमेज हो गया है, टूट गया है, ब्रेक हो गया है, तो केवल उस डिस्क को हटा दीजिए, दूसरा डिस्क लगा दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। दूसरा बड़ा फायदा कि एक डिस्क के अंदर प्रॉब्लम है तो केवल उसी डिस्क को चेंज करने की जरूरत होगी, पूरे स्ट्रिंग को, पूरे श्रृंखला को चेंज करने की जरूरत नहीं होगी। तीसरा क्या फायदा है, फ्लेक्सिबिलिटी इसके अंदर बढ़ जाती है। फ्लेक्सिबिलिटी, फ्लेक्सिबिलिटी मतलब थोड़ा बहुत हिल डोल सकता है, हिलेगा तो स्ट्रेस कम पड़ेगा, एकदम टाइट रहता, हवा चलता टाइट रहेगा तो क्या होगा, ब्रेक होने का, टूटने का चांसेस ज़्यादा होता है। Insulator भी टूट सकता है, क्रॉस आर्म भी, या पूरा पोल भी टूट सकता है अगर हिले डोलेगा नहीं तो। थोड़ा बहुत फ्लेक्सिबिलिटी ज़रूरी है, तो फ्लेक्सिबिलिटी ये suspension type insulator प्रोवाइड करता है, जबकि Pin type के अंदर आपका फ्लेक्सिबिलिटी नहीं होता है। इसके अलावा आपका क्या है कि अगर ये तीन बड़ा बड़ा एडवांटेज बताया आपको, इसके अलावा डिस्क के अंदर यदि कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो डिस्क आप चेंज कर सकते हैं। चौथा बड़ा फायदा क्या है कि अगर इसके अंदर suspension type insulator के अंदर जो कंडक्टर होगा वो insulator के नीचे से पास होता है। Insulator के नीचे से कहने का मतलब क्या हुआ कि insulator के नीचे से अगर पास होगा तो जो लाइटनिंग इफेक्ट है यानी बिजली गिरने का चांस है वो कम हो जाता है, घट जाता है, क्योंकि ऊपर में insulator है, उसके ऊपर क्रॉस आर्म है, उसके ऊपर ग्राउंड वायर है, तो वहां पर बिजली गिरेगा, लेकिन आपका मेन जो कंडक्टर है उसमें बिजली नहीं गिरेगा। जबकि Pin type में ऊपर में होता है कंडक्टर, जिसके अंदर Electrical लाइटनिंग गिरने का चांसेस उसके अंदर ज़्यादा होगा, तो इसमें चार्ज कम होगा, जिससे प्रोटेक्शन इसमें ज़्यादा। तो ये सब एडवांटेज आपको मिल जाता है suspension type insulator के अंदर। वोल्टेज रेटिंग आपको हमने बता दिया कि जितना भी ट्रांसमिशन वोल्टेज है सब के अंदर इसको यूज किया जा सकता है, यानी बहुत हायर वोल्टेज पर suspension type insulator का यूज करते हैं, जो कि मेनली तौर से suspension type insulator ही यूज होता है। तीसरा होता है strain type insulator. तो इसके अंदर कुछ भी खास नहीं है, केवल हम क्या कर लेते हैं, जहां पर टेंशन ज़्यादा होगा ट्रांसमिशन लाइन में, यानी टेंशन कहने का मतलब दो पोल की दूरी बढ़ गई है ना, बीच में रिवर आ गया है, नदी आ गया, या कहीं पर टर्निंग है, तो वहां पर हम लोग strain type insulator का यूज करते हैं। और क्या करेंगे strain type insulator में, तो suspension type का ही यूज किया जाता है जिसको स्ट्रेन बोलेंगे। केवल अंतर क्या होगा कि suspension type में, ध्यान से सुनिएगा, suspension type के अंदर जो डिस्क होता है ये हॉरिजेंटल होता है, स्ट्रिंग की बात नहीं कर रहे हैं, डिस्क की बात कर रहे हैं। तो डिस्क कैसा है, हॉरिजेंटल है। और जब हम लोग strain type insulator use करेंगे तो उसके अंदर डिस्क क्या कर लेंगे, वर्टिकल कर लेंगे। तो जब डिस्क वर्टिकल यूज होता है तो इसी को strain type insulator बोलेंगे। पूरा स्ट्रिंग देखिएगा तो स्ट्रिंग हॉरिजेंटल है strain type के अंदर, और सस्पेंशन के अंदर स्ट्रिंग पूरा वर्टिकल है। लेकिन हम डिस्क की बात बोल रहे हैं, बुक के अंदर जो रेफरेंस लिया गया है डिस्क को लिया गया है, तो strain type insulator के अंदर जो डिस्क होता है वो आपका वर्टिकल होता है, जिसकी वजह से इसका मैकेनिकल स्ट्रेंथ बढ़ जाता है, तनाव सहने की क्षमता बढ़ जाती है, जिसके कारण जहां पर स्ट्रेस ज़्यादा होगा ट्रांसमिशन लाइन के अंदर, कहीं पर बेंडिंग आ जाता है या दो कंडक्टर की दो पोल की दूरी बढ़ जाती है, तो वहां पर हम लोग strain type का यूज़ करते हैं, यानी वर्टिकल प्लेन में हम लोग डिस्क को रखकर strain type insulator बनाते हैं। तो दूसरा आपको सम, तीसरा समझ में आ गया। चौथा shackle type insulator होता है जो कि डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर यूज होगा। तो स्ट्रेन का जहाँ जो यूज है, यानी जहां पर बेंडिंग है या जहां पर मैकेनिकल स्ट्रेस ज़्यादा है वहां पर स्ट्रेन यूज होता है, लेकिन ट्रांसमिशन में strain type का यूज होगा। वही सेम काम, यानी टेंशन और स्ट्रेस जहां पर ज़्यादा होता है डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर लोअर वोल्टेज पर, तो वहां पर shackle type insulator का यूज होता है। इसके अंदर डी स्ट्रेप यानी एक मेटिकल मेटेलिक स्ट्रक्चर यूज किया जाता है। इस मेटल के अंदर हम लोग insulator चीनी मिट्टी को रखते हैं, रॉड होता है, नट बोल्ट होता है, कस दिया जाता है। तो हम लोग इसके अंदर यानी जहां पर टेंशन ज़्यादा रहेगा या लास्ट पोल है उसके बाद कोई पोल नहीं है, तनाव ज़्यादा है, तो वहाँ पर हम लोग shackle type insulator का यूज़ करते हैं। और ये shackle type insulator lower voltage rating के लिए जनरली डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर यूज़ होता है, जैसे pin type लोअर रेटिंग के लिए यूज़ होता है। लेकिन अंतर क्या है कि ये हाई टेंशन जहाँ पर होगा वहाँ पर यूज़ होगा। तो ये चार ही आपका मेन insulator है जो कि ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर यूज़ होता है। इसके अलावा एक Stay Insulator होता है, आपने देखा होगा इमेज के अंदर देख पा रहे होंगे आप कि पोल लगा हुआ है, तो जहां लास्ट पोल होता है वहां पर हम लोग एक वायर यूज करते हैं और इस वायर को हम लोग ग्राउंड से लगा देते हैं। किस लिए? ताकि आपके उस पोल को क्या हो, मैकेनिकल आपको सपोर्ट मिल सके। अगर एक ही तरफ सिर्फ तार रहेगा तो वो उस तरफ गिर जाएगा, इसीलिए दूसरे तरफ पकड़ के रखने के लिए एक वायर का यूज किया जाता है लास्ट पोल पर, तो उसको हम लोग गे वायर बोलते हैं। और उस गे वायर में बीच में insulator लगा देते हैं हम लोग, उसी को हम लोग Stay Insulator कहते हैं। काम क्या है Stay Insulator का?
कि अगर बाय द वे नॉर्मल इसके अंदर जो गे वायर है इसमें करंट नहीं हो आएगा, लेकिन अगर बाय द वे आपका बाई चांस क्या हो जाए कि अगर कुछ लीकेज करंट आ रहा है तो वो लीकेज करंट अर्थ तक नहीं पहुंच पाए, क्योंकि वो वायर गे वायर कहाँ से, अर्थ से लगा हुआ है, सपोर्ट के लिए हम लोग यूज़ किए, तो वो वायर से अगर आ जाएगा तो कोई उसको छुएगा तो शॉक लग जाएगा। तो इसीलिए बीच में Stay Insulator लगाया जाता है। इस Stay Insulator को इस प्रकार से हम लोग बनाते हैं कि ये मैकेनिकल सपोर्ट तो देता है, यानी गे वायर को पकड़ के रखने का काम करेगा, लेकिन अगर गे वायर के अपर पार्ट के अंदर कुछ अगर करंट भी आ जाएगा तो वो लोअर पार्ट के अंदर नहीं आ पाएगा, क्योंकि बीच में Stay Insulator लगा हुआ होता है। तो Stay Insulator का काम है कि अगर कुछ करंट आ रहा है तो उसको ऊपर ही में रोक दे, नीचे की तरफ आने नहीं दे, ताकि किसी को शॉक या झटका नहीं लगे। इसके अलावा लास्ट टाइप आपको बता रहे हैं Post Insulator होता है, जिसके अंदर मैकेनिकल स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा हाई होती है, बहुत हायर वोल्टेज से लेकर लोअर वोल्टेज तक इसको बनाया जाता है। जनरली सब स्टेशन वगैरह में इसका यूज़ होता है, क्योंकि बहुत सारा ऊपर में इक्विपमेंट वगैरह यूज़ होता है, वेट ज़्यादा होता है, तो नॉर्मल insulator में उतना ज़्यादा स्ट्रेंथ, मैकेनिकल स्ट्रेंथ नहीं होगा, तो वहाँ पर Post Insulator का यूज़ करते हैं, तो इसके अंदर मैकेनिकल स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा हाई होती है। तो ये मेनली तौर से चार insulator का यूज़ होगा, pin type, suspension type, strain type, shackle type. इसके अलावा आपका स्टे और Post Insulator का भी कहीं कहीं पर यूज़ होता है। तो ये सारे आपको insulator हमने बताया। आई होप आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नए वीडियो में, आज के लिए इतना।